हाई फ्रेंड्स मेरा नाम है जायभी से मेरे डीजी एप इंस्पिरेशन चैनल में आप सभी का स्वागती मेरे वीडियो आपको पसंद आ रहे हैं तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए ऩे कि अभी FAN STOP है मुझे önसे। मुझे FAN स्टाट करना है तो ये Z1UNT-टन में यूज करूँगी FAN स्टाट हो जाएगा और अभी मुझे इसे FASTS करना हैце taperay के लिए हमने क्या यूज किया यह middle one button तो इसके उपर मैं क्लिक करूँगी, fan बास्ट हो जाएगा वापिस मुझे लगता है कि fan slow चाहिए मुझे थोड़ा तो वापिस मैं क्या करूँगी यह जो first button इसके उपर मैं cluster कर दूँगी fan slow हो जाएगा और अभी मुझे क्या करना है फैन को बंद करना है पूरी तर से तो ये लास्ट वन बटन में यूज करूंगी तो फैन बंद हो जाएगा हाई फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में हम टेबल फैंक का अनिमेशन किस तरह से बना सकते इसके पर हमें जानकारी लेने वाले है तो सबसे पहले हमें क्या करना है तो टेबल ड्रॉ करके लेना है और ये अनिमेशन हम पॉवर पॉइंट में सीखने वाले है तो चलो स्टार् करना है तो मैं यहां पर format shape के अंदर size and properties में जाने वाली हूँ और rotation में जाके यहां पर minus 45 डालना है क्योंकि मुझे left side से rotate करना है अभी देखिए यह left side से इस तरह से rotate हो गया Ctrl D करके इसे मुझे duplicate बनाना है तो मैं Ctrl D press कर लेती हूँ इसे duplicate बना दिया इस तरह से और यह जो shape है इसे मैंने select कर लिया इसे मुझे rotate करना है vertical ही तो rotate पर क्लिक कर देंगे और flip vertical कर देंगे अभी यह जो shape है इसे select कर लेती हूँ और इस तरह से drag कर लेती हूँ दोनों shape को एक सद सिलेट कर लेंगे और align में जाएंगे और align center कर देंगे Ctrl G करके इसका group बना देंगे Ctrl D करके इसे duplicate कर लेंगे और इसे भी हमें rotate करना है तो size and properties में वापिस जाना है rotation में जाएंगे और 90 के angle से हम इसे rotate कर लेंगे अभी दोनों shape को एक सद सिलेट कर लेंगे एक बार इसे वापिस align करना पड़ेगा align center and align middle कर लेंगे और अभी हमें क्या करना है तो इसे पूरा ungroup करके लेना है तो इहा पर er share format के अंदर ही group option में जाएंगे ungroup उक्लीक कर लेंगे यह पूरा ungroup हो जाये का Ctrl A करके सब को एक सद स्लेक कर लेंगे और यहाँ पे shape format में जाके हमें मर shapes में जाना है और combine पर click करके लेना है तो इस तरह से यह पूरा combine हो जाएगा देखे इस सरह से यह अपना पहला शेय ब्रेडि हो चुका है और अभी हमें क्या करना है तो इसे फॉर्माटिंग अपलाइ कर लिया और ग्रेडियेंड फिल में जाएंगे और इसे कलर कर देंगे ग्रेडियेंड फिल में जाके एक अच्छा सा कॉंबिनेशन आप यहार से सिलेक करके ले सकते ह तो इस तरह का blue color का combination में यहाँ पर select कर रही हूँ और line option में जाके no line पर click कर देंगे borderline निकाल लेंगे और effects option में जाके मैं इसे 3D effect apply करना चाहती हूँ तो top bevel पर click कर देंगे और अच्छा सा 3D effect यहाँ से select करके लिना है हमें तो lighting option में जाके भी थोड़ा में change करके ले रही हूँ इसे देखते ही कौन सा खुबसूरत लगेगा अच्छा लगेगा उसके सबसे में इसे select कर लेती हूँ देखिए यह अच्छा लग रहा है मुझे तो मैंने यह इस तरह से adjustment कर ली है फॉर्मेटिंग कर ली Só तो देखिए अभी क्या करना है तो insert में जाना है shapes में जाना है और यहां से में hollow shape इंसेट कर के ले रही हूँ इस तरह से मैंने hollow shape को insert कर लिया इस तरह से मैंने drag करकर बड़ा कर लिया और देखिए yellow पॉंट है इसे कीच के इस तरह से मैं adjust करके ले रही हूँ और इसे उठा के थोड़ा यहाँ पे set करके ले लेती हूँ और देखते हैं कैसे अच्छा लगे उसके इसाब से छोटा बड़ा करके इसे properly adjust करके ले लेते हैं देखिए यह अच्छा लग रहा है तो मैं इसे इस तरह से बाहर रग देती हूँ और यह यहां पे वापिस हमें shapes insert करके लेना है rectangle तो इसके उपर मैंने click कर लिया rectangle के उपर और यह rectangle यहां पे इस तरह से में draw करके ले ले लेती हूं देखे इस तरह से मैंने draw कर लिया दोनों को एक साथ सिलेक कर लेंगे थोड़ा align कर लेते हैं तो align में जाएंगे center और middle कर लेंगे इस हाली rectangle को select करना है और वापिस इसे align करना है तो वापिस हमें align करने के लिए shape format के अंदर align में जाना है align center कर लेंगे और align middle कर लेंगे ठीक है इस तरह से और अभी सबसे उपर का rectangle में select कर लेती हूं और यहां पे size and properties में जाएंगे rotation में जाएंगे और 30 के angle से इसे rotate कर लेंगे तो देखें यह पूरा rotate हो गया इसमें से जो extra का portion है यह में निकाल लेती हूँ जो extra rectangle इसके उपर रहे गा ना वो पूरा में निकाल लेती हूँ इस तरह से select करके खली delete करते जाना है अभी यह पूरा portion select कर लेंगे और इसका control G करके group बना लेंगे और वापिस यह hollow shape select कर लेंगे और इसे center align कर देंगे तो arrange में जाएंगे और align Center कर देंगे और वापिस arrange मेंजाके and align middle करलेंगे इस तरह से और वापीस अभी हमें क्या करने है यह पूरा जो अंदर का ग्रूप है सिलेक करना है Ctrl D कर लेना है इसको और इससे 15 के एंगल से रोटेट करना है तो वापीस में साइज और प्रॉपर्टीज में जा रही हूँ अभी इससे पूरा अंग्रूप करना है हमें तो वापीस हमें क्या करना है शेफ फॉर्माट में जाना है ग्रूप और अंग्रूप पर क्लिक करना है तो पूरा अंग्रूप करके लेना है इस सबको यह देखे पूरा अंग्रूप हो चुका है अभी वापिस यह पोशन में सिलेक कर लेती हूँ और शेफ फॉर्माट के अंदर जाएंगे और मर्शेब्स के अंदर जाएंगे और यहां पर यूडियन पर क्लिक कर लेंगे यह पूरा यूडियन हो जाएंगा और अभी हमें क्या करना है नो लाइं पर क्लिक करके इसकी लाइन निकाल देनी है और इसके उपर भी मुझे 3D अपलाआ करना है तो यही 3D format मुझे इसके उपर चाहिए तो मैंने इसे select कर लिया और home option में जाएंगे format panda पर click कर देंगे और इसके उपर click कर देंगे तो देखिए इस तरह से 3D हमें यहाँ पर मिल जाएगी ठीक है यह देखिए यह तरह से खुब सरह सा 3D हमें यहाँ पर मिल गया अभी हम क्या करेंगे तो वापीस एक hollow shape मुझे यहाँ पर चाहिए तो इसका जो 3D है यहाँ पर मुझे थोड़ा change चाहिए तो मैं यहाँ effects option में जाके 3D में थोड़ा change कर देती हूँ तो suppose यह वाला 3D हम apply कर लेंगे और यहाँ पर थोड़ी setting कर लेते हैं तो यहाँ पर lighting option में जाके lighting effect में थोड़ा में चेंज कर लिया तो देखिए जैसे खुब सुरत लगे उसके इसाब से हम यहाँ पर adjust करते जाएंगे तो यह अपना इतना हो चुका तो अभी मुझे क्या करना है इसके अंदर भी एक hollow shape insert करके लेंगे तो मैं insert में जा रही हूँ shapes में जा रही हूँ और यहाँ पर hollow पर क्लिक कर लेती हूं देखिए इस स्तरव से में hollow shape यहाँ पे बड़ा कर लेती हूँ देखे थोड़ा छोटा कर लिया और अभी इसे इस तरह से थोड़ा छोटा कर लेते हैं और इसकी बीच में हमें यहाँ पे इसे बिठाना है थोड़ा सा बड़ा कर लेती हूँ देखे इसकी बीच में हमें यहाँ पे इसे बिठाना है तो उसे पहले मैं क्या कर लेती हूँ त तो same to same इसकी formatting मुझे इसके उपर भी चाहिए तो इसे select कर लिया, home पर click कर देंगे, format painter पर click कर देंगे और इसके उपर click कर देंगे, तो 3D इसके उपर भी apply हो जाएगा, अभी इसे इस तरह से और ये जो बाहर का portion दोनों को select कर लेते हैं, और दोनों को वापिस हम align कर लेते है तो align center और align middle कर लेंगे, देखे इस तरह से ये पूरा यहाँ पर बन चुका, इसे मैं control जी करके group भी कर लेती हूँ, और अभी हम वापिस insert में shapes में जाएंगे, और एक oval shape यहाँ पर insert करके लेंगे, और हमें क्या करना है, drag करके इसे इस तरह से adjust करके लेना है, और adjust करने के ब अप्लाइ करने के लिए यह portion में ने select कर लिया, home option में जाएंगे, format printer पर click कर देंगे, और वापिस इसके उपर click कर देंगे, इसका 3D मुझे change करना है, तो वापिस effects option में जाएंगे, और यहाँ से यह वाला 3D अपलाइ करना चाहती हूँ, और इसे यहाँ पर इसके बीच में एड़िस करके लेंगे, और यह पूरा select कर लेंगे, वापिस इससे एक बार align करना पड़ेगा, तो align center कर लेंगे, और align middle कर लेंगे, और control G प्रेस करके इसका group बना देंगे, देखे, इतना हमारा दो shapes तो ready हो चुका है, बहुत अच्छा लगा है, और यह नीचे वाला portion में ह यहाँ पर में draw करके ले लेती हूँ, देखे, यहाँ पर direct में draw कर रही हूँ, इस तरह से adjust भी करके ले लेती हूँ, और वापिस यहाँ पर हमें oval shape insert करना है, तो यहाँ पर में यह देखे, यहाँ से oval shape ले रही हूँ, एक oval shape में यहाँ इस तरह से draw कर लेती हूँ, और इसे म में इसे adjust करके ले लेती हूँ और इसे थोड़ा यहां से छोटा कर लेते हैं ठीक है ऐसा ठीक है तो दोनों को एक साथ मैं select कर लेती हूँ इसे oval और यह जो triangle है दोनों को select कर लिया merge shapes में जाएंगे और union कर लेंगे और अभी और एक मुझे तो मैं insert में shapes में जाओंगी यहां से oval पर क्लिक कर लेंगे देखिए इस तरह से और एक oval मैंने यहां पर draw कर लिया यहां पर हमें यह ओवल इस तरह से set करना है इसे bring to front कर लेते हैं सबसे पहले तो यहां से मैं bring to front कर यहां से फॉर्माट के अंदर option है रिंग टू फ्रंट का देखे यह इस तरह से हुबसुरत लग रहा है बहुत ही और अभी हमें क्या करना है तो इससे भी 3D format अपलाए करना है यही 3D format में अपलाए करना चाहती हूँ तो वापीस हमें होम में जाना है फॉर्माट पेंट अपर क्लिक करके देखे इस तरह से में अपलाए कर दिया 3D में चेंज करना है तो वापीस effects option में 3D format में जाके यहां से मैं यह वाला 3D अपलाए कर देती हूँ और यहां से थोड़ी setting कर लेती हूँ changes थोड़े मुझे यहां पे चाहिए यह देखे जितना खुबसूरत लगे जैसे खुबसूरत लगे उसके हिसाब से हम यहां से adjust करके ले लेते हैं चीक है lighting effect में जाके मैं एक बार थोड़ा देख लेती हूँ जैसे खुबसूरत लगे वैसे मैं यहां पे setting कर लेती हूँ ठीक है तो मुझे इस तरह से यह चाहिए और अभी same formatting मुझे यहां पे भी यह जो ओवल है इसके उपर भी चाहिए तो मैंने इसे select कर लिया और format पेंट अपर क्लिक कर लेंगे और वापिस इसके उपर क्लिक कर लेंगे देखिए इस तरह से यह adjust हो जाएगा इसके नीचे इ अब यहां से ओवल थोड़ा में चुटा करके ले लेती हूँ और इस तरह से इसे adjust करना है देखिए इस तरह से मिठा दी है मैंने यह थोड़ा सा नीचे कर लेती हूँ और इसका color थोड़ा हम change कर लेते हैं तो यहां से मैं थोड़ा सा color change कर रहे हूं यह देखिए इस तरह से color मैंने डाल दिया अभी control G करके दोनों का group बना देंगे बहुत ही खुबसुरत लग रहा है अभी हमें क्या करने इससे उठा के इसके नीचे इस तरह से इसे में send to back करना चाहती हूं तो इस तरह से मैंने यहां से send to back पर क्लिक करके इससे send to back कर लिया और अभी यह जो triangle इसे थोड़ा सा में छोटा कर लेती हूं इस तरह से और अभी इन दोनों को भी select कर लेते हैं triangle और ओवल और इने वापीस align कर देते हैं तो यहां पर align हमें align center कर कर देंगे और अभी इसे send to back कर लेते हैं तो यहां पर send to back पर क्लिक कर देंगे तो इस तरह से पीछे की तरफ चला जाएगा तो देखिए इतना हमारा portion तो complete हो चुका इसे भी हमें दोनों को select करके align करना पड़ेगा वापिस align center कर लेंगे तो देखिए इस तरह से प्रोपल मैं adjust कर दूंगे ना तो यह देखिए कितना खुबसरत लग रहा है अभी बहुत ही खुबसरत बन चुका है अपना table fan तो यह रखने से पहले में क्या करूंगी इसको animation effect अपला करूंगी तो animation effect अपला करने के लिए यह पूरा portion मेंने select कर लिया और animations में जाएंगे और यहां इसके उपर spin animation effect में अपला करना है तो यहां पर emphasis में जाके spin पर में click कर देती हूँ इस तरह से spin animation effect इसके उपर अपला हो जाएगा animation pan active कर लेंगे और यहां पर थोड़ी setting करनी है animation की तो double click कर लेंगे और यहां पर setting कर लेंगे तो timing में जाएंगे यहां पर start with previous duration 2 ही रखना है मुझे और repeat until end of slide रखेंगे और okay पर click कर देंगे तो इस तरह से यह अपना fan rotate होने लगेगा चलने लगेगा ठीक है यह पहला वाला animation यहां पर complete हो चुका है तो यह format background का option में अभी बंद कर देती हूँ और अभी यह portion है इसे उठा के मैं इसके उपर properly center में रख देती हूँ चीक है इस तरह से मैंने इसे center में adjust कर लिया तो देखिए यह अपना table fan कि इतना खुब सरसा table fan यहां पर बंद चुका है इसे select कर लेती हूँ और उठा के थोड़ा सा इस तरह से मैं रख देती हूँ देखिए अपना इतना fan तो पूरा ready हो चुका है तो अभी हमें क्या करना है तो इसे hyperlink डालनी है तो उसके लिए मैं यहां पर तीन buttons बना के ले रही हूँ तीन buttons इस टाइप के buttons रहें के जो पहला button रहेगा वो fan को start करेगा जो बीच वाला button रहेगा वो fan का speed बढ़ाएगा और वो जो last button रहेगा वो fan को बंद कर देगा तो किस तरह से हम adjust कर सकते है या इस टाइप का animation हम किस तरह से बना सकते है देखे तो मैं सबसे पहले buttons बना के ले ले दी हूँ तो insert में जाएंगे और shapes में यहां पर oval shape में button में बनाने वाली हूँ तो इस तरह से oval shape में यहां पर draw कर लिया और कौन से size में हमें button चाहिए उसके सबसे में यहां पर setting कर ले अंदर जाके मैं इसे भी color दे देती हूँ तो थोड़ा सा यह वाला color में apply कर देती हूँ line option में जाके borderline निकाल देती हूँ effects option में जाके इसे में 3D effect भी apply कर देती हूँ तो यह वाला 3D effect में इसके ओपर apply कर देती हूँ तो यह अपना खुबसरील सा button भी यहां पर ready हो जाए में बन कर देती हूँ अभी Ctrl D करके यही button को में और एक बार duplicate बना के ले लेती हूँ और वापिस Ctrl D करके से वही button को में ने duplicate बना लिया तो तीन button यहां पर ready हो चुके है तो अभी हम देखते है किस तर से hyperlink डालने वाले हैं तो यह पूरा fan अपना ready हो चुका है यह पहली slide है यहां पर हमें क्या करना है और दो slides बनानी है मतलब यह जो पहली वाली slide है इसको ही duplicate हमें करना है तो देखें Ctrl D करके मैं इसी duplicate कर रही हूँ और वापिस Ctrl D करके इसी में duplicate कर रही हूँ तो इस तरह से तीन slides हमें यहां पर चाहिए तो सबसे पहले वाली slide है इसके अंदर हमने जो animation effect अपलाई किया था वो पूरा animation में यहां से remove कर रही हूँ यह देखिए remove कर दिया तो अभी जो पहली slide है इसके अंदर का यह जो fan है यह इस fan को जरा भी animation effect नहीं है दूसरा जो slide है अपना उसके उपर जो fan है उसके उपर जो हमने animation effect दिया है प्ले करके यह देखिए इस तरह से animation effect हमने दिया था तो यह ऐसे के ऐसे ही रहना है और अभी slide number 3 पर जाएंगे और यहां पर जो animation हमने अपलाई किया था उसमें थोड़े change करने तो animation में यहां पर select कर देती हूं यह पर animations option में जाएंगे और duration जो हमने दो दिया था तो मुझे fast fan गूमना है उसके हिसाब से adjust करना है तो duration मुझे change करना पड़ेगा तो देखिए duration में यहां पर कम कर देती हूं 75 50 रग देते हैं ठीके तो अभी क्या कर दिया मैंने पहली जो slide है animation बिल्कुल भी नहीं है दूसरी slide है slow slow fan गूम रहा है और third one जो slide है उसमें fast fan हमारा गूमने वाला है तो अभी उसके हिसाब से हमें link अपलाई करनी है अपने buttons के उपर तो कैसे करेंगे तो उसके लिए सबसे पहले मैं यह पहला वाला button सेलेक्ट कर लेती हूं और रखेंगे कैसे वो भी हम decide कर लेते हैं यह जो पहला वाला button है देखिए मैं थोड़ा बड़ा कर लेती हूं screen को ताकि आपको ठीक से समझ में आ जाए मैं क्या कर रही हूं यह देखिए तो यह जो पहला वाला button है इसे हम क्या रखेंगे तो fan start करने के लिए यह पहला वा बटन यहां पे select कर लिया है और अभी insert में जाएंगे और यहां पे link option ही इसके उपर click कर लेंगे और यहां पे हमें क्या करना है तो यहां पे हमें जाना है place in this document इसके उपर तो यह अपने document के अंदर कितनी slides से देखिए slide titles के अंदर हमें दिखा रहा है slide number one, slide number two and slide number three अगर आपको डालना है तो आप ऐसे भी डाल सकते हो first slide, last slide, next slide ऐसे भी करके आप link डाल सकते हो लेकिन आपको समझ में आया अच्छे तरह से इसके लिए में slide titles में जाके ही link डालने वाली हूँ ठीके अभी हम slide number one पे है और अपना ये first one button मैंने select करके रखा हुआ है, तो ये first one button का use हम क्या करने वाले है तो fan को start करेगा, fan को start करेगा मतलब start कैसे होगा तो slide number two पे जो हमने animation slow slow में दिया है तो वेसे हमारा fan start हो जाएगा, तो इसके लिए मैं यहाँ पे जो button select है, इसको मैं link डालने वाली हूँ slide number two key, और okay के उपर हम click कर देंगे, तो इस तरह से पहली link हमारी यहाँ पे adjust हो चुकी है, यह हमने पहली link यहाँ पे डाल दी है, अभी second यह जो button मैंने second one दिया हुआ है, इसका use हम क्या करेंगे, तो speed बढ़ाने के लिए use करेंगे, तो इसके लिए भी हमें link डालने पड़ेग तो यहाँ पे link option में वापिस जाएंगे, speed कौन से slide में हमने बढ़ाया है, तो slide number third में बढ़ाया है, तो यहाँ पे slide number three select कर दीजे, और okay बर click कर दीजे, हो गया, और यह जो last button है, इसका use हमें fan stop करने के लिए, जो कि अभी हमारा fan stop ही है, तो यहाँ पे कुछ link डालने की तो यह first one button उसी के लिए हम use कर रहे है, तो अभी वही slide के ऊपर हम है, तो यह first one बटन है, इसके ऊपर कोई भी link नहीं आएगी, यह beach बटन है, इसे में select कर रही हूँ, fan fast करने के लिए इसका use हम करने वाले है, तो वापिस हमें क्या करना है, link option में जाना है, और fan fast कैसे होता ह अभी slide number 3 पे है, तो slide number 3 को हम select कर लेंगे, ok पर click कर देंगे, और last one यह जो button ही, इसका use हम क्या करने वाले है, तो fan stop करने के लिए use करेंगे, तो वापिस हमें क्या करना है, इसको link apply करना है, link option में जाना है, और slide number 1 करना है, जहां पे कोई भी animation नहीं है, मतलब fan stop हो जाएगा, यहां पर click कर देंगे, और ok पर click कर देंगे, तो इस तरह से, slide number 2 पे भी मैंने, link apply कर दीए है, अभी हम जाना है, slide number 3 पे और यहां पर हमें links apply कर दीए है, यह जो first one button है, इसे मैंने select कर दिया, और वापीस हमें link option में जाना है, इसका use हमें क्या करने है, यहां पर 2nd 1 बटन इसे में कोई भी लिंक नहीं अपला करने वाली हूँ क्योंकि इसका यूज हम फास्ट फैन करने वाले थे और 3 फैन फास्ट है तो यह जो 2nd 1 बटन है इसके उपर में कोई भी लिंक नहीं अपला करूंगी और यह जो 3rd 1 बटन है इसके उपर फैन स्टॉप करने की लिंक डालनी पड़ेगी तो यहां पर लिंक उप्शन में जाएंगे और इससे कि अधर इसन स्टॉप क्लिक कर देंगे तो इससह से तीन स्लाइड के ऊपर जो फैन है उसे उपर चुपर जो बटन से उनको मेंने लिंक इससे बंब्लाकर दी है अभी हम slide number one पे जाते हैं और देखिए यह मैं छोटा कर लेती हूँ इस रसिस अभी देखिए इसे हम कैसे देख सकते हैं जो link हमने apply कर दी है तो इसके लिए मैं slide show पर ही direct click कर रही हूँ अभी slide number one पे है हम और slide show के उपर में click कर देती हूँ अभी fan stop है मुझे fan start करना है तो यह first one button में use करूँगी fan start हो जाएगा और अभी मुझे इसे fast करना है तो fast करने के लिए हमने क्या use क्या था यह middle one button तो इसके ओपर में click करूँगी fan fast हो जाएगा वापिस मुझे लगता है कि fan slow चाहिए मुझे थोड़ा तो वापिस में क्या करूँगी यह first one button इसके उपर में click कर दूँगी fan slow हो जाएगा और अभी मुझे क्या करना है fan को बंद करना है पूरी तर से तो यह last one button में use करूँगी तो fan बंद हो जाएगा कितना अच्छा और खुपसरत अनिमेशन यह इस तरह से हम बना सकते हैं पाउर पॉइंट में hyperlink अपलाए करके बहुत ही खुपसरत सा अनिमेशन यहाँ पे बन चुका है और उमीद करते हूँ कि आपको यह वीडियो समझ में आया होगा पसंद आया होगा तो मेरे इस कि आपको इस तरह से हम पुपसरत सा अनिमेशन यहाँ पुपसरता अनिमेशन यहाँ करते हैं फिस भीडियोर फॉणी करते हैं